सो हे एवरीवन, स्वागत है आपका और एक प्यारी सी वीडियो में। एंड आज के इस वीडियो में हम वापस एक थंबनेल बनाने वाले हैं जो कि इंस्पायर्ड है xlr8 boi से। एंड xlr8 boi का थंबनेल काफ़ी हार्ड है एंड काफ़ी यूनिक है। एंड ये वाला जो स्टाइल है इनका, ये काफ़ी लोग जो है वो ट्राई कर रहे हैं, लेकिन उनसे किसी से भी नहीं हो पा रहा है। खैर, आज हम बनाने वाले xlr8 boi जैसा थंबनेल एंड लेटेस्ट थंबनेल उनका काफ़ी हार्ड है। सो, अगर आप इस चैनल पे नए आए हो तो एंड तक देखते रहना। एंड हाँ, मुझे पता है ये मेरा स्पेशल वन के वाला वीडियो नहीं है, लेकिन उसमें थोड़ा काम चल रहा है क्योंकि कॉन्कर टियर पे क्लिप्स निकालने थोड़े से मुश्किल होते हैं, सो समझ सकते हो। फिलहाल मैं कॉन्कर टियर कैसे खेल रहा हूँ, तो मैं अभी फ़िलहाल मैं सच बता रहा हूँ, मैं लो टियर पे हूँ, प्लैटिनम वगैरह पे। लेकिन जब मैं मैडी रस के साथ खेलता हूँ वो असल में कॉन्कर टियर पे है एंड उसके साथ खेलने से मेरा लॉबी जो है वो कॉन्कर टियर का आता है। लेकिन उसके अलावा जब मैं उसके साथ खेलता हूँ तो मुझे उसके हिसाब से खेलना पड़ता है, यानी कि सेफ और किल्स वगैरह ज़्यादातर वही लेता है क्योंकि उसे पुश करना है। खैर क्या ही कर सकते हैं। फ़िलहाल बस स्पेशल वीडियो एक दो दिन में आ ही जाएगा, सो आप उसके लिए इंतज़ार करो। एंड अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना एंड वीडियो स्टार्ट करते हैं। एंड हाँ, फाइल जो होगा वो पासवर्ड प्रोटेक्ट होगा, तो आपको वीडियो पूरा एंड तक देखना होगा उस पैक के लिए। एंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, ये रहा xlr8 boi का चैनल एंड उसमें अगर हम ध्यान दें यहाँ पर तो ये काफ़ी एक यूनिक तरह का इनका ग्लो है जो कि काफ़ी औसम लगता है। एंड काफ़ी मतलब मैं खुद कंफ्यूज था जब मैंने ये बनाया। एंड भाई मतलब कैसे ये यूनिक कलर का आप देख सकते हो, यहाँ कलर्स के साथ बहुत ज़्यादा खेला जाए, यानी रेड कॉम्बिनेशन है, कहीं कहीं पे येलो है, देख सकते हो। इस वाले में आपको येलो कलर का हल्का सा टच दिख रहा होगा एंड हल्का सा ब्लू का भी टच है, आप अगर पीछे ध्यान दो। एंड ग्लो काफ़ी ज़्यादा है, तो ये मैं आपको बताऊंगा ये कैसे करना है। एंड हाँ, ये और भी सारे फॉन्ट वगैरह जो पैक्स है वो भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन वाले पैक में दे दूंगा। लेकिन हाँ, ये चीज़ समझ लो, ये आपको खुद से करना होगा एंड थोड़ा सा खुद से दिमाग लगाना होगा। सो पी एस सी सबसे पहले ओपन करते हैं। सो, यहाँ पे मैंने xlr8 boi का एक थंबनेल जो है वो यहाँ पे ले लिया है। एंड देखो, थंबनेल मैंने इसीलिए लिया है ताकि मैं यहाँ से देख कर बना सकूँ। एंड मैंने अपना एक पुराना वर्क यहाँ पे लिया है जो आप देख सकते हो, इसका मैंने ट्यूटोरियल भी बनाया था। एंड ये मैंने रख लिया एंड इसी में मैं कुछ चेंजेस करने वाला हूँ। एंड सबसे पहले ये सब जो एक्स्ट्रा लेयर्स है उन्हें डिलीट कर देता हूँ। एंड अब यहाँ पे ध्यान देते हैं। तो सबसे पहले देख सकते हो ये पहले से ही कटआउट किया हुआ है एंड ये टेक्स्ट जो है वो सिमिलर है थोड़ा बहुत, इसलिए मैंने ये वाला उठाया। एंड अगर आप ध्यान दो तो xlr8 boi का जो थंबनेल है वो है आपका रोजॉक हिल का। एंड रोजॉक हिल पे ये वाला स्क्रीनशॉट लिया गया है। एंड मैं अभी आपको बताऊंगा ये कैसे आपको करना है। एंड सबसे पहले ऊपर वाले लेयर को हाइड कर देते हैं। उसके बाद अब देखो, अगर आप यहाँ पे देख सकते हो तो यहाँ पर हल्का हल्का ब्लैक कलर के डॉट्स आपको दिख रहे होंगे, जो कि एक ब्लैक स्ट्रोक है जिसे ग्रेडियंट ग्लास इफेक्ट किया दिया गया है। एंड उसके अलावा एक वाइट कलर का शाइन जो है वो है एक यूनिक कलर का, जो कि काफ़ी मतलब कंफ्यूजिंग लगता है कि ये एक अलग तरह का शाइन ये कैसे दिया जाता है। सो, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको सेलेक्ट पिक्सल्स करना है आपके कैरेक्टर का, ये वाला लेयर हाइड कर देता हूँ। एंड उसके बाद एक एम्प्टी लेयर लेना है एंड then उसमें कलर फिल करना है। एंड वाइट कलर मैंने यहाँ पे फिल कर दिया, देख लो। एंड then ये कंप्लीट अभी दिखा देता हूँ आपको, ये रहा वाइट कलर फिल कर दिया मैंने। एंड then अब आपको ब्लर, गॉजन ब्लर जो है देना है एंड इसका ब्लर रेडियस 25 से 20 के बीच में आपको रखना है। एंड इतना करने के बाद अब आपको यहाँ एफ एक्स इफेक्ट में अगर जाओगे तो यहाँ पे स्टाइलिश एंड ग्लास इफेक्ट मिलता है, जिसका अमाउंट जो है वो आपको अपने हिसाब से एडजस्ट करना है। सो अमाउंट जो है वो थोड़ा बहुत अलग अलग बार बार मतलब आपको एडजस्ट करना पड़ेगा, ये चीज़ आपको ध्यान रखना, आपको दो तीन बार करके करना पड़ेगा। एंड हाँ, वो जो आपने सेलेक्ट पिक्सल करके कलर फिल किया उसका एक डुप्लीकेट लेयर बना लेना, वो काम देगा आपको। Then देख सकते हो एक बार मैं फिर से वही चीज़ मैं प्रोसेस रिपीट कर रहा हूँ, select pixels, colour fill and then Gaussian blur. And फिर से जो ग्लास इफेक्ट है वो हम इसमें लाने वाले एंड ग्लास इफेक्ट फिर से डिफरेंट, इस बार थोड़ा ग्लास इफेक्ट थोड़ा डिफरेंट देंगे और इसका स्केल भी थोड़ा अलग रखेंगे ताकि थोड़ा सा डिफरेंट टोन आए। एंड यहाँ पे मैं लाइट एंड डॉज कर देता हूँ एंड इसका भी लाइट एंड डॉज। एंड इसके अलावा थोड़ा ट्रांसफॉर्म करना भी पड़ेगा हमें एंड ताकि वो थोड़ा सा शाइन और थोड़ा सा ग्लो जो है वो आए। एंड फिलहाल अभी तो ये ऐसा सिमिलर नहीं लग रहा है, लेकिन जैसे जैसे आप इसे कंप्लीट करते जाओगे वो जो स्पेशल टच है वो आपको अब मिलता जाएगा। एंड हाँ, यहाँ पर आपको कलर भी आपको चेंज करना होगा, क्योंकि वहाँ पे आपने अगर ध्यान दिया हो तो येलो वाला जो थंबनेल था वो इसी तरीके से कलर चेंज किया गया था उसमें। एंड कलर चेंज करने के बाद दो तीन बार अगर आप कलर चेंज करोगे तो वो सिमिलर हो जाएगा। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है कलर चेंज करने का। एंड ग्रीन अगर ऐसे आप कन्वर्ट करके देखोगे तो ग्रीन येलो अलग अलग तरीका मतलब आप ग्लो बना सकते हो खुद से ही। एंड फिलहाल तो मैं येलो वाला जो ग्लो था उसे डिलीट कर दे रहा हूँ क्योंकि मुझे कुछ पसंद नहीं आ रहा। एंड ये चीज़ आप अपने हिसाब से अगर करोगे तो ज़्यादा आपको सही लगेगा। उसके अलावा अब ये फॉन्ट जो होगा, एक मिनट, सो, फिर से मैं यहाँ सेलेक्ट पिक्सल्स करके कलर फिल कर रहा हूँ। एंड इस बार मैं स्ट्रोक बनाने वाला हूँ एंड ब्लैक कलर का आपको स्ट्रोक बनाना है and stroke on the inner parts आपको क्लियर कर देना है जैसा कि मैंने बताया था। Then आपको फिर से ग्लास इफेक्ट ऐड करना है एंड इस बार अमाउंट जो है वो आपको अपने हिसाब से, यानी 150 से 550 के बीच में आपको रखना है। एंड उसके बाद इसे लेयर्स के नीचे ले आना है। एंड देख सकते हो अगर आप इसे अगर कलर ब्लेंड आपको नॉर्मली रखना है, यानी ब्लेंडिंग मोड जो है वो आपको नॉर्मली रखना है। एंड ये लगभग कंप्लीट हो चुका है। एंड वो जो ग्लास इफेक्ट था वो हमें कुछ सिमिलर मिल चुका है। एंड इसी तरीके से अगर आप जैसे जैसे इसे प्रैक्टिस करोगे वैसे आप इसमें मास्टर बन जाओगे। उसके बाद क्या करना है, हमें एक ब्लैक कलर एम्प्टी लेयर पे ब्लैक कलर फिल करना है। Then यहाँ पे फेड इफेक्ट आपको जो आपको ऑप्शन मिलता है उसे यूज़ करना है। चाहो तो आप इसकी जगह पे ब्रश यूज़ कर सकते हो। अगर मान लो कहीं कहीं पे अगर एनिमी था तो उसे विजिबल करने के लिए आप मतलब ब्रश टूल का जो भी यूज़ कर सकते हो, मतलब वो ज़्यादा सही रहेगा। उसका बस हार्डनेस जो होगा वो आपको पूरा एकदम माइनस कर देना है एंड साइज़ जो है एकदम मैक्स कर देना है। Then आप जहाँ जहाँ पे एनिमी था वहाँ पे आप उसे ब्रश टूल की मदद से आप उसे इरेज करते जाओगे तो वो इफेक्ट आपको मिल जाएगा। एंड I think अगर xlr8 boi का जो आर्टिस्ट है उसने ब्रश टूल का ही यूज़ किया है, जहाँ की फेड फेड टूल के मतलब जगह जो है वो ब्रश टूल का ही यूज़ किया है। सो आप उस पर ध्यान देना। Then अब आपको एम्प्टी लेयर में वाइट कलर फिल करना है। Then यहाँ उसका ओपेसिटी जो है वो कम करना है। सो कम करने के बाद जो हल्का जो आपका ये ब्लैक कलर का जो विग्नेट है वो ग्रेइश टाइप का टोन आपको देने लगेगा, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। एंड एक चीज़ और कर सकते हो, यहाँ टेक्स्ट देख रहे हो, टेक्स्ट थोड़ा डिफरेंट है, तो यहाँ पर ये टेक्स्ट में मैं थोड़ा सा कुछ करने वाला हूँ। एंड देख सकते हो हमें वो ब्लैक कलर का जो डॉट डॉट जो टोन था वो भी मिल चुका है। ये अलग कलर का ग्लो जो है वो भी हमें मिल गया। एंड अब हम थोड़ा सा टेक्स्ट पे काम करते हैं। एक मिनट रुक जाओ, यहाँ पार्टिकल्स वगैरह मुझे ढूंढना पड़ेगा। सो, ये वाला पार्टिकल मुझे मिला एंड इसका ब्लेंडिंग मोड मैं चेंज कर दे रहा हूँ। यहाँ पे मैंने स्क्रीन किया, चाहो तो आप लीनियर डॉज भी कर सकते हो एंड फ्लिप वगैरह ट्रांसफॉर्म वगैरह करके आप खुद से एडजस्ट कर सकते हो। चाहो तो आप डुप्लीकेट करो, then transform करके फ्लिप कर दो, अगर मतलब ऐसे साइज वाइज में बढ़ा करके कहीं पे चिपका दो एंड तो भी काफ़ी सही रहेगा। एंड हाँ, जो आप देख सकते हो ग्लो जो है वो काफ़ी गिजर मिजर मतलब मिल गया। सो आप एक दो लेयर को ब्लर कर दो तो जिससे क्या होगा कि आपका कैरेक्टर जो है वो थोड़ा विजिबल हो जाएगा। तो ये भी चीज़ आप कर सकते हो। एंड मैं यहाँ पे टेक्स्ट पे थोड़ा ध्यान देता हूँ। सुबह आपको क्या करना है कि आपका टेक्स्ट का डुप्लीकेट बनाना है एंड then ऊपर वाले लेयर का ब्लेंडिंग मोड आपको चेंज करना है एंड थोड़ा सा ब्लर मतलब ब्लर कर देना है। सो आपको वो एक स्पेशल इफेक्ट आपका टेक्स्ट पे भी मिल जाएगा। एंड I think ये वीडियो इतना ही तक था। अगर आपको पसंद आया तो लाइक ज़रूर से कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना एंड आपका वन के वाले वीडियो मिलते हैं। Thanks for watching.